जहां सरकार द्वारा पेडों के बचाव के लिए लोगों को जागरू किया जाता है जिससे पर्यावरन ठीक रहे मगर वहीं मतुरा के थाना फरे शेत्र सित गाउं सलेमपूर में हरे पेडों को काटा जा रहा है दरसल थाना फरे के गाउं सलेमपूर में उस समय हरकम मच गया जब किसी अज्यात व्यक्ति द्वारा फोन पर पुलिस को सूशना दी गई कि कुछ दबंग लोगों द्वारा अवैद रूप से ग्राम समाज की सरकारी भूमी पर पेडों का कटान किया जा रहा है जिसकी सूशना मिलते ही मोके पर पहुँचे पुलिस गई और मोके से एक युवक को गिरफतार कर लिया जबकि उसके अन्ने साथ ही भागने में सफल हो गए ग्रामिनों ने बताया कि सलेमपूर गाओ में कुछ भू माफिया टाइप के लोग हमीशा घूमते नजर आते हैं जो किसी ना किसी वारदात को अंजाम देते रहते हैं और यहाँ पर जबरन जमीन को कबजाने का काम करते हैं और इसी तरह आज भी अग्यात लोगों द्वारा फैक्टरी के पीछे खाली पड़े सरकारी जमीन पर कबजा करने की कोशिश की गई जहां जमीन पर लगे सैंक्डों व्रिक्षों को उक्त लोगों ने काट दिया है जिसके जानकारे पुलिस को लगी तो तुरंद मोगे पर पहुंच कर पेडों का कटान कर रहे लोगों को पकड़ने का प्रयास किया लेकिन पुलिस को चक्मा देकर कई लोग मोके से ही फरार हो गए जबकि ग्रामीनों की मदद से एक युवा को गिरफतार कर लिया गया वहीं पेडो की कटान की घटना को लेकर ग्रामीनों में आक्रोष व्यापत है ग्रामीनों का कहना है कि इस तरह के असमाजिक तत्व के लोग यहां लगातार गुमते रहते हैं जिनके उपर कारवाई होना आवशक है लेकिन शेत्रिय पुलिस पर भी कारवाई ना करने क्या रोप लगाए कि बू माफिया आयदिनी सिलाके में ऐसे घटनाई करते रहते हैं फिलहाल पुलिस ने एक युवक को हिरासत में लेकर पूश्ताच में जुटी हुई है अब देखना ये होगा कि हरे ब्रिक्ष काटने वालों के खिलाफ क्या कारवाई की जाती है यह मामला है सरकारी जमीन है पैपलैन की अमर्चतनी कटवाई देगे जबर जस्तियों आते नहीं करी बुबानमा है मैंने बस से फॉंड करया राब इच्छ है तो जो गया रहा मिजब सब काटा है यह सब कटवा देते हैं जैसे भी तोड़ दिया है और यह एड़ तमपे सामने यही भी तोड़ दिया है इसे स्वामले को लेकर पुरिस ने सिकायट करी पुरिस आई अब दो एक आदमी लेगी पकड़के काट रहा था उसको प्रोड़ क्या नाम है आपका और क्या मामला है मेरा नाम देवकी लिंदन है और हम घाव सलेंपर के लिवा में है हमारे गाव में मैंची सरकारी काम जो भी होता है उसे लोग दुर्प्योग कर रहा है जैसे कि यह पेड़ है इसको कटवा लिया है जबर दस्ती जोके चारचे लोग एतने गुंडा टाइब के आदमी है कि उनके साम किसी की चलती है हमारा सरकारी नल है इस पर से गाव की और पानी बठती है अब आज हम एंसाम को पानी की बश्ता नहीं है कम पानी कहां से पिएंगे क्योंकि यह नल देखो आप इस तुपी देख लो नल तूटा हुआ पड़ा है दो बात तीसरी बात जी है कि ह जबर खराब होता है, हैक्टरी मालेक जबर्दस्ति मनवानी से गाहनवालों को भटकार देता है, कोई कहता भी है तो, और जबर्दस्ति आसा है। ऐसे ही लेटेस को बरेपाने के लिए बेल आइकन को ख्लिक करें हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें। घंदेवाली।